भाई आ बोल अगर बहरे लोगों ने कभी कुछ सुना ही नहीं है तो वो सोचते कौन सी भाषा में होंगे कुछ भी बखवास भाई आ बोल अगर मैं कहीं हारने गया और मैं जीत गया तो मैं हारा या जीता अबे सिंपल तो है भाई आबोल जब जहर के एक्सपारी डेट निकल जाती है तो और ज़हरी ला हो जाता है या कम ज़हरी ला एक्सपार के बोल औरेंज फ्रूट को देखके औरेंज कलर का नाम रखा गया या औरेंज कलर को देखके औरेंज फ्रूट का नाम रखा गया एक्चली और भाई एक मिनिट एक मिनिट एक मिनिट एक मिनिट हाँ अब बोल जब अंधे लोग अपने घर का शिशा साफ करते हैं तो उन्हें पता कैसे चलता है कि शिशा साफ हो गया ओके दे सो भाई आ चल्दी बोल जब पहली बार कोई इंसान घड़ी बना रहा था तो उसे कैसे पता था कि उस वक्ट क्या टाइम हो रहा है कर लिया टाइम वेस्ट चल निकल रहा भाई क्या है अगर जीरो की खोज कल यूग में होई तो फिर रामायण में रामण के दस सिरो की गिंती किस ने और कैसे की अब यह समान ढूट रहा है यह समान भाई क्या है यार कहीं ऐसा तो नहीं है जिस आदमी ने फर्स्ट एप्रिल को एप्रिल फूल टिकलेर किया वो हम सबको एप्रिल फूल बना रहा था और एप्रिल फूल नाम की कोई चीज ही नहीं है एक तो मच्छरों ने परशान कर रहा है भाई अब क्या हो गया जब कलर ब्लाइंड लोग ट्राफिक सिगनल से गुजरते हैं तो उन्हें कैसे पता चलता है कि रेड लाइट जल रही है या ग्रीन लाइट यार मैंना अभी पेंटिंग बना रहा हूँ मैं इन सब चीज़ों पर थे भाई जल्दी बोल भाई पनवेल निकलना है ये सेंट वर्ड में S लेटर साइलेंट है या C जल्दी तू साइलेंट नहीं होगा पा भाई बोले भाई बोल लै अगर कोई मच्छर हमारा खून चूस रहा है और हमने उसे मार दिया तो हमने उसका खून बहाया या अपना बोलता रह भाई बोलता रह मैं आप सुनी है नहीं रहू तेरी बातों पर ध्यानी भाई हाँ बोल जब हम लोग इतना कलरफुल खाना खाते हैं तो हकते मोसली पीले के ही शेड में क्यों है यार मैं कुछ खा रहा था अरकम सकम बोलने से बहले देख तो लिए अगर इंसान कर भाई मेडिटेशन कर रहा हूं मैं जल्दी बोल अगर किसी इंसान के दोनों हाथ ही नहीं है तो वो अपने चेक्स कैसे साइन करेगा हाथ सुन लिवाने तरी बात अगर दूर से बोल दूर से अगर अलग-अलग कंट्रीज में अलग-अलग टाइम होता है तो क्या इसका मतलब यह हुआ कि हम एरोप्लेन से टाइम ट्रैवल कर सकते हैं देख्या सबसे पहले टाइम ट्रैवल का मतलब होता है एक टाइम से दूसरे का अगर हम इंडिया में साउथ वाले स्टेट्स को साउथ इंडिया बोलते हैं तो क्या साउथ अफरीका में साउथ वाले स्टेट्स को साउथ साउथ अफरीका बोलते होंगा अब एक्सरसाइज करने दे भाई हाँ बोल ये आलू कैसे उगाई जाती है इसका जवाब दे सकता हूँ मैं देख आलू उगाने के लिए सबसे पहले हमें एक आलू चाहिए जिसको हम काट के जमीन में बो देंगे और उसी आलू से बहुत सारी आलू निकल जाएगी तो बेसिकली हमें आलू उगाने क के लिए एक आलू ही बोनी पड़ेगी तो फिर दुनिया की सबसे पहले आलू किसने हो गाई बहुँ अ है खूँ भाई भाई है इस वाद में ना कुण्फु प्राइक्टिस कर रहे हमाँ तो पिट जाएगा मुझसे कुट को कट डोलता हैं ब्यूटी को बट दोलते है न यूटी को नट बोलता है तो पीूटी को पट क्यों नहीं को बोलते हैं अबे चुप कर जाए यार भाई, हैपी बर्डे अरे भाई, तैंक यू यार, तैंक यू सो मच यार आज़ा बैट, दारुक बार्टी करते हैं भाई, अगर ड्रिंक करके ड्राइव करना इल्लीगल होता है तो फिर बार्ज के बाहर पार्किंग स्पेस क्यों होता है यार, एक तो तेरे सवाल नहीं खतम होते हैं यार अबे कोई ड्रिंक करेगा बार में तो अपने घर भी तो जाएगा ना यार ड्राइव, कर, ड्राइव भाई, जल्दी बोल, जल्दी, जल्दी भाई, अगर हम नरेंद्र मोधी को शौट में नमो और राहूल गांधी को शौट में रागा बोलते हैं तो क्या हम नितिन गटकरी को शौट में निगा बोलेंगे क्या बोल रहा है यार अबे नितिन गटकरी का शौट फॉर्म तो निगा कौन है भाई, अभी क्या है यार, गेम पर फोकस करने दे भाई, कहीं ऐसा तो नहीं कि पेड़ जब पाद मारते हैं तो ओक्सिजन छोड़ते हैं उनकी पाद सूंके ही हम जिन्दा हैं तेरी सारी चाले समझता हूं मैं तो गेम हारने वाले इस वज़से तू ऐसी बात भाई, हाँ बोल, भाई अगर इंसानों ने कभी डाइनसौर्स की आवाज सुनी ही नहीं, तो फिर यह जुरैसिक पार्क मूवी वालोगों कैसे पता कि डाइनसौर्स की आवाज कैसी थी भाई, हाँ बोल, भाई अगर दो ट्विन्स बच्चों की लडाई हो जाए और पहला ट्विन दूसरे ट्विन को बदसूरत बोले, तो क्या वो खुद को ही बदसूरत बोल रहा है? भाई, हाँ बोल, भाई जब पहली बारी किसी इंसान ने दुनिया की सबसे पहली लैंग्विज बनाई, तो उसने वो लैंग्विज दूसरे इंसानों को कौन सी लैंग्विज में समझाई? अब नई यार, क्या कन्फ्यूस कर रहा है तू? लैंग्विज सिखाने के लिए लैंग्विज बनाई, भाई, हाँ बोल, भाई क्या तुझे ये बात पता है कि तू इस दुनिया में कौन से नंबर पर आया था? नई, पर भाई क्या तुन्हें कभी ये बात रेलाइज की ह है कि अगर तू किसी के मरने के विश्मांगता है तो वो एक ना एक दिन पूरी जरूर हो जाती है अब पागल है क्या? भाई अगर हमें किसी अंधे इंसान को कोई कलर एक्स्प्लेन करना है तो हम कैसे करेंगे? अब ये अंधे को कलर भाई, हाँ बोल, भाई जब पेडिग भाई, भाई प्लीज यार तु मेरा मूड मत खराब कर हाथ जोडता हूं प्लीज जाए यहांसे भाई जब पहली बारी किसी इंसान को पता चला कि गाये दूद देती है वो ऐसा कर क्या रहा था गाये के साथ कि उसको ये बात पता चली? मतलब तेरी सोच इतनी घटिया गि मतलब तो पुलिस उसको हतकड़ी कैसे लगाएगी? मा की आँक रहना है भाई आ गया? मैं बता रहा हूं तुझे भाई जो लोग बोलते हुए हक लाते हैं क्या अपने मन में बोलते हुए भी हक लाते होंगे? तो बोलती बंद करेगा अपनी? भाई जब कोई इंसान पहली अब यह अगला स्टिडेंट आ जाओ बैट भाई रोलंबर बता सर अगर हम दुनिया में कुछ भी सीख सकते हैं तो अगर हम इस सीखना सीखना हो तो कैसे सीखेंगे? अगर हम शराब में नीमबू निचोड के पिएंगे तो में नशा चड़ेगा यह उत्रेगा? अभे वे मैं तेरा वाई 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 ले रहा हूं तू मेरा वाई वाई ले रहा है सर जब हम दो उंगलियों को आपस में ऐसे टच करते हैं तो हम कौन सी उंगली को फील कर रह इस किए गया वाई देखो मेरा मानना है कि प्यार का बंधन एक टूट बंधन होता है तो इसलिए हमें अपने रिष्टे को आगे बढ़ाने से पहले एक दूसरे को लेके जो भी सवाल है वो क्लियर कर लेने चिये तो पर मुझी यह बताओ कि यह किस इंसान ने डिसाइड क तो अधिया कि एक किलोमेटर कितना लंबा होगा नहीं, मेरे मतलब है कि तुमको मुझ से related अगर कुछ सवाल है तो अगर हम ने कोई परफेक्ट छुपने की जगार ढूड ली तो अपर परफेक्ट छुपने की जगार कैसे हुई क्योंकि हमने तो उसे डूड लिया ये क्या बोल रहे हैं तुम जब हम अंदर सांस खिशते हैन तो हमें बाहर की स्मेल आती है लेकिन जब हम बाहर सांस छोड़ते हैं तो हमें अंदर की स्मेल क्यो नहीं आती तु से इंगल ही मली ओ बढ़ रहे भाई भाई रात के तीन बज़े क्या प्रॉब्लम हो रही है तुझे भाई इस दुनिया में एक ऐसा इंसान होगा जिसने दुनिया में सबसे ज़्यादा सीक्रेट्स रखने का वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया होगा पर ये बात हमेशा एक सीक्रेट ही रहेगी अब ये बात तु मुझे सूबह भी बता सकता था भाई भाई जब इस दुनिया में फ्रांस नाम का कोई देश एक्जिस्ट नहीं करता था तब लोग फ्रेंच किसको क्या बोलते थे यार फ्रेंच किसकी बात ये करने के लिए तू ही मिला है मुझे भाई स्पीड ओफ लाइट तो पूरी दुनिया को पता है पर क्या किसी को स्पीड ओफ टार्पनेस पता है सोने मत दियो तू मुझे डल ले चल जाड़े गेम ओवर लास्ट विश बोल भाई अगर स्पोर्ट्स में अच्छा परफॉर्म करने के लिए ड्रक्स लेना अलावड नहीं है तो फर ब्यूटी कॉंटेस्ट में मेक अप करना क्यों अलावड है एए क्या बोल रहा है लास्ट विश बोल भाई अगर रितिक रोशन के हाथों में अच्छे उंगली है तो क्या जब वो हाइफाइफ देगा तो हम उसे हाइज सिक्स कहेंगे अबे टाइम नहीं है मेरे पास टाइम मत खोड़ी कर यहीं ठोक दूँगा भाई अगर हमारे आसू नमकीन होते हैं तो हमारी आखे जलती क्यों नहीं जब हम रोते हैं तीरा तो गेम बजाना पड़ेगा तीरा तो गेम ए तेरी वैड की यह गेंद गई है फलक में भाई भाई अभी नहीं यार प्लीज प्लीज भाई प्लीज भाई अगर किसी कैंसर पेशेंट को एड्स हो जाए तो वो कैंसर से मरेगा या एड्स से मैं भी क्यों ही सोच लेता हूँ कि तू मेरी बात मान के चुपो जाएगा भाई अगर दो बिना हाथो वाले इंसानों की मार पीट हो जाए तो क्या तब भी हम उसे हाथा पाई कहेंगे पैरा पाई बोलेंगे भाई पैरा पाई चुपो जा चुपो जा भाई क्या कोई अंधा इंसान किसी बहरे इंसान के साथ कम्यूनिकेट कर सकता है अबे तो अंधा गूंगा थोड़ी है मेरे भाई वो बोलेगा बहरा सुन लेगा